नमस्कार दोस्तों, teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे विनोद बिहारी महतो कोयलांचल विश्वविद्यालय जो Dhanbad में है। यहाँ PhD admission का notification आ गया है 2021-2022 के लिए और यहाँ बहुत सारे सब्जेक्ट में मोर देन 40-45 सब्जेक्ट में आप यहाँ PhD कर सकते हो। आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स, जो भी सब्जेक्ट है सारे के सारे सब्जेक्ट में आपको यहाँ अपॉर्चुनिटी मिल जाएगा PhD करने के लिए। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल Website में और वहाँ जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारा teachersin channel fully dedicated है उनके लिए जो भी फ्यूचर में एक अच्छा teacher, professor, assistant professor and lecturer बनना चाहते हैं। हम यहाँ टीचर से रिलेटेड सारे के सारे studies, competitive exams and jobs के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो जिन्होंने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे जितने भी सारे सोशल मीडियाज़ है उसको आप फॉलो कीजिए। फ्यूचर में जो भी notification आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो ये आप देख सकते हो, यह है इसका ऑफिशियल Website और यहाँ आप राइट साइड में, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, तो यहाँ आप देख सकते हो यहाँ मेंशन किया गया है details of eligibility criteria, pattern of examination, seat, subject for किसके लिए ना PhD entrance के लिए। तो हम इसी को ओपन कर लेते हैं और थोड़ा सा आप नीचे देखोगे यहाँ मेंशन किया notice regarding the PhD entrance test, तो हम इसी के ऊपर क्लिक करते हैं। तो अभी हम दो ओपन कर लिए हैं। पहले हम इसी को जो एडवर्टाइजमेंट है इसको देख लेते हैं। इसको मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। हाँ, ये देखिए विनोद बिहारी महतो कोयलांचल यूनिवर्सिटी, इसका जो नोटिस है, applications are invited from the eligible candidates for the PhD entrance test 2021 as per the scheduled below. Starting date आपका शुरू हो गया है 21/6/2021 एंड लास्ट डेट है टू अप्लाई आपका 26/6/2021। तो ये जो डेट है ये बहुत कम समय का डेट है, सिर्फ 5 दिन का डेट दिया है उन्होंने, 6 दिन का डेट दिया है। तो मुझे पता नहीं इतना कम शॉर्ट पीरियड इन्होंने कैसे दिया है। तो जो भी है ये इसका लास्ट डेट है 26/6/2021 और इसके बाद आपको जो हार्ड कॉपी सबमिट करने का जो डेट है ये है 28/6/2021। तो बहुत कम टाइम पीरियड में आपको ये सारे के सारे काम खत्म करना होगा। आप याद रखिए लास्ट डेट है 26/6/2021 ऑनलाइन के लिए और हार्ड कॉपी के लिए 28/6/2021। नाउ अभी आप देखिए इसके लिए जो एडमिशन जो फी है, एप्लीकेशन फ़ी है, ये जनरल OBC के लिए है 1000 rupees and SC ST PH and VH के लिए 500 रुपीज़। ठीक है, बाकी आपको ये जो फॉर्म जो फिलअप करना है मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा। बाकी ये है second notification, detailed notification, PhD entrance test, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में PET भी बोलते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हो कौन कौन सा सब्जेक्ट में आप PhD कर सकते हो। आप थोड़ा इंट्रोडक्शन यदि आप पढ़ना चाहते हो आप पढ़ सकते हो। The university shall conduct the PhD entrance test in the following subject for admission to the PhD program. ठीक है, अब देख सकते हो ए में मेंशन किया गया है ह्यूमैनिटीज सब्जेक्ट। ह्यूमैनिटीज़ में आपका आएगा English, Hindi, philosophy, Sanskrit, Urdu, Bengali, art and culture, foreign language, then regional language जो है कोरथा एंड संताली, ठीक है। उसके बाद फैकल्टी ऑफ सोशल साइंस में आप देख सकते हो, इसके साथ साथ राइट साइड में भी आप देख सकते हो कौन सा डिपार्टमेंट में कितने कितने सीट खाली है, कितने कितने सीट है आप देख सकते हो। जैसे कि इंग्लिश में 47, हिंदी में 23, फिलोसॉफी में 42, ऐसे करके भी आप देख सकते हो। Then school of science में आप यहाँ देख सकते हो anthropology, economics, geography, home science, political science, history, psychology, sociology, mass communication and management studies. उसके बाद फैकल्टी ऑफ साइंस में physics, chemistry, botany, zoology, mathematics, zoology, life science, computer science, environmental science and disaster management. उसके बाद फैकल्टी ऑफ कॉमर्स में कॉमर्स एंड बिजनेस मैनेजमेंट आप देख सकते हो, सीट भी 20 एंड 2 मेंशन किया गया है। उसके अलावा faculty of education, faculty of medicine, then faculty of law में भी आप यहाँ PhD admission कर सकते हो। और यहाँ एक चीज़ मेंशन किया गया है, it is noted that MBA, MA Public Administration, MA Human Rights, MA Rural Development, MA Jyotirvigyan, MCA, MSc Biotechnology and MSc Computer Science shall be eligible to apply for the PhD research in subject Commerce, Political Science, Sociology, Anthropology, Sanskrit, Mathematics, Botany and Physics respectively. तो इस सब्जेक्ट से कोई PG किया है तो वो भी एलिजिबल है यहाँ PhD करने के लिए, ठीक है। बाकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सबको पता है, मास्टर्स डिग्री में कम से कम 55% मार्क होना चाहिए जो जनरल कैटेगरी के लिए एंड OBC के लिए, और बाकी जो रहे SC ST या अदर कैटेगरी के लिए 50% मीन्स 5% का रिलैक्सेशन यहाँ मिल जाता है। और जो डिजेबिलिटी है इनके लिए 40%। बाकी यहाँ थोड़ा बहुत आप देख लेना, एज का कुछ रिलैक्सेशन यहाँ नहीं है, किसी भी एज ग्रुप का यहाँ अप्लाई कर सकता है। और बाकी सिलेबस फॉर the test आपको डिपार्टमेंट के जो यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट का पेज है वहाँ आपको मिल जाएगा। और मोड ऑफ टेस्ट ये आपका 200 मार्क का होगा। फर्स्ट जो 100 मार्क होगा ये आपका रिसर्च पे आएगा, रिसर्च एप्टीट्यूड, और सेकंड 100 मार्क होगा ये आपका सब्जेक्ट के बेसिस पर। और ये जो टाइमिंग है ये टोटल 300 मार्क का होगा। और इसका जो लोकेशन है, एंट्रेंस का लोकेशन है, ये इसी यूनिवर्सिटी में ही होगा। Paper and pen means entrance होगा, सॉरी मीन्स एग्जाम होगा। Then उसके बाद जो क्वालिफाई करेगा उसको बुलाया जाएगा वाइवा इंटरव्यू के लिए। Then examination centre जैसे कि मैंने बताया इसी यूनिवर्सिटी में ही होगा। Then how to apply application form, पहले आपको ये अमाउंट पे करना पड़ेगा, उसके बाद आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। Then where to send the completed online submitted application form, online submit करने के बाद उसको प्रिंट आउट निकालना है और उसको आप हार्ड कॉपी में लेकर उसके साथ जितने भी सारे आपका जो रिलेटेड डॉक्यूमेंट है उसको अटैच करके फिर से आपको भेजना पड़ेगा। The controller of examination Binod Bihari Mahato, Koylanchal University Dhanbad, इस एड्रेस पे। और मैंने डेट बताया जैसे कि इसका लास्ट डेट है 28/6/2021।
यहाँ एनक्लोजर जो मैंने बताया, इसी एनक्लोजर आप यहाँ देख सकते हो, कुछ डिटेल्स दिया गया है। Then hall ticket के बारे में, then scribe के बारे में, then qualifying marks, publication of results. तो क्वालिफाइंग मार्क्स में आपको बता दूँ, यहाँ जो मेंशन किया गया है तो यहाँ आप देख सकते हो 70% और 30% आपका जो वेटेज रहेगा रिटन टेस्ट का 70% एंड इंटरव्यू का 30%। और इसका जो कट ऑफ है रिटन टेस्ट का ये आपका 50% है और SC ST OBC के लिए 45%। बाकी रिजल्ट कब पब्लिश होगा इसके बाद ही सब कुछ पता चलेगा। तो ये था डिटेल्स। बाकी इसके साथ साथ आप अप्लाई कहाँ करेंगे, देखिए ये एक्चुअली यहाँ इनका दो Website है, इस Website में आपको ये नहीं मिलेगा, ठीक है। इसका और एक Website है, ये है इसका Website, और इन्होंने भी मेंशन भी किया है, आप यहाँ देख सकते हो। नीचे जब आप जाओगे इन्होंने शायद मेंशन किया है इसका जो दो Website, हाँ यूनिवर्सिटी Website आप यहाँ देख सकते हो, इनका दो Website है, ठीक है। तो ये Website जो हमने पहले देखे थे, यहाँ आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म नहीं मिलेगा। ये है इसका दूसरा Website, यहाँ आप देख सकते हो पूरा लास्ट में मेंशन किया गया है PET 2021। यहाँ नीचे आप देख सकते हो click here to apply PET 2021, तो हम इसी के ऊपर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पहले आपको Registration करना पड़ेगा, ठीक है। राइट साइड में आप देख सकते हो, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। तो राइट साइड में आप देख सकते हो यहाँ आपको Registration करना पड़ेगा और यहीं यहाँ आपको अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है, अकाउंट क्रिएट करके। तो ये था डिटेल्स। बाकी इसका सारे सारे जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाकर आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जितना जल्दी हो सके सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्यूचर में जो भी notification आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो ये था details. Thank you, all the best.